जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे channel Indian Defense News Hindi में, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को, वो भी कम से कम समय में। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने से हमें काफी सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो।
जैसा कि हम सब जानते हैं कि Super Sukhoi Upgrade program हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है और इसका इंतजार हम लोग काफी लंबे समय से कर रहे हैं। तो इस पर बात करते हुए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सीबी अनंत कृष्णन सर ने यह कंफर्म कर दिया है कि इस समय जो अलग अलग स्टेक होल्डर्स हैं इनके साथ डिस्कशन चल रहा है और अगले छः महीनों में सारी चीज़ें फाइनलाइज हो जाएंगी और एक चरणबद्ध तरीके से अपग्रेड की प्रक्रिया की शुरुआत होगी। उन्होंने कहा कि यहाँ पर पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये एयरक्राफ्ट हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें सारे इंडियन मेड वेपन सिस्टम आपको देखने को मिलते हैं और अपग्रेड होने के बाद इसमें अस्सी परसेंट से ज़्यादा जो इंडिजिनस कंपोनेंट है आपको देखने को मिलने वाले हैं। अपग्रेड की बात करें तो इसमें आपको जो एवियोनिक अपग्रेड है, वेपन अपग्रेड है, सिस्टम अपग्रेड है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी और इंडियन एयरफोर्स लगातार इस पूरे प्रोग्राम को मॉनिटर कर रही है। उन्होंने कहा अधिकतर सिस्टम या तो विकसित किए जा चुके हैं या अपने फाइनल स्टेजेस में है, जिनका इस्तेमाल Super Sukhoi Upgrade program में किया जाना है और ये एयरक्राफ्ट बहुत ही ज़्यादा कैपेबल होने वाला है। सब जानते हैं कि भारतीय वायुसेना ने वर्ष 2011 में Mirage 2000 फाइटर एयरक्राफ्ट को डैश फाइव स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का फैसला किया था और इसके लिए अलग अलग जो कॉन्ट्रैक्ट है ये डसाल्ट एविएशन और थेल्स के साथ साइन किए गए थे, जहां पर इनमें सिस्टम अपग्रेड, एवियोनिक अपग्रेड दिया जाना था। लेकिन अब इसके अपग्रेड प्रक्रिया पर जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने सवाल उठाना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि भारत ने जितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की है, क्या उतने रिटर्न हमें मिल रहे हैं इस प्रोग्राम में, ये देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर ना तो हमें एडवांस एसा रडार देखने को मिलेगा और ना ही Mirage 2000 फाइटर एयरक्राफ्ट में हमें कोई एडवांस इंजन देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से इनकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी कम इन्हेंस हुई है। उन्होंने कहा कि अगर यहाँ पर नया इंजन मिलता तो जाहिर सी बात है इसकी परफॉर्मेंस, रेंज और पेलोड कैरिंग कैपेसिटी इंप्रूव होती, और अगर एडवांस एसा रडार मिलता तो इससे इसकी टारगेटिंग कैपेबिलिटी इन्हेंस होती। लेकिन इस प्रोग्राम में ये दोनों चीज़ें मिसिंग है, तो भारत को यहाँ पर सोचना चाहिए कि क्या वाकई हमारे लिए बिलियंस ऑफ डॉलर खर्च करना वर्थ इट था या नहीं। हमारी अगली बड़ी अपडेट हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड इस समय तेजस मार्क टू प्रोग्राम पर काम कर रही है और एक रिपोर्ट हाल ही में सामने आई थी जहां पर कहा गया था कि जो रोल आउट है वो डिले हुआ है और 2026 मार्च में इसका रोल आउट देखने को मिलेगा। तो इस पर बात करते हुए जयदेव ईपी सर, जो कि डीजीएम HAL है, उन्होंने कहा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो एयरक्राफ्ट के Prototype की मैन्युफैक्चरिंग है ये शुरू हो चुकी है और ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है इस प्रोजेक्ट की टाइमलाइन में। उन्होंने कहा कि जो इनिशियल स्ट्रक्चरल असेंबली है ये चल रही है और एयरक्राफ्ट का रोल आउट 2025 के अंत तक कंफर्म है कि हो जाएगा। और जो इसकी टाइमलाइन रोल आउट की बताई जा रही है यानी मार्च 2026 की, वो एक्चुअल टाइमलाइन होगी इसके फर्स्ट फ्लाइट की, यानी मार्च 2026 तक इसकी पहली उड़ान को पूरा किए जाने का जो यहाँ पर लक्ष्य है वो रखा गया है। आपको बताते चलें कि तकरीबन 200 से ज़्यादा की संख्या में ये जो एयरक्राफ्ट है इंडियन एयरफोर्स के द्वारा खरीदे जाएंगे और आने वाले भविष्य में ये मिग ट्वेंटी नाइन यूपीजी, Mirage 2000 और जैगुआर डेरेन थ्री को रिप्लेस करने का काम करेंगे। अगली बड़ी अपडेट आपके लिए एक चिंता का विषय है और आपके लिए नहीं बल्कि सबके लिए चिंता का विषय है, क्योंकि ये अपडेट है एम क्यू नाइन रीपर को लेकर के।
हम सब जानते हैं कि M Q nine Reaper drone दुनिया के सबसे पावरफुल और सबसे एडवांस ड्रोन में गिने जाते हैं, लेकिन हाल ही में इनकी जो हालत हुई है इसने भारत के लिए चिंताएं बढ़ा दी हैं। हम सब इकतीस की संख्या में एम क्यू नाइन रीपर्स की खरीद का इंतजार कर रहे हैं, जो कि तकरीबन तीन बिलियन डॉलर्स की डील होने वाली है। लेकिन यमन से एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आ रही है। यमन में जो हाउती रिबल्स हैं, इनके द्वारा तकरीबन छः की संख्या में अब तक जो M Q nine Reaper drone है इनको डाउन किया जा चुका है। और ये एक बहुत बड़ा सीरियस क्वेश्चन है कि क्या आज के मॉडर्न वॉरफेयर में जो कॉन्टेस्टेड एयर स्पेस है उसमें इस प्रकार के ड्रोन जो है वो सेफ हैं या नहीं। इनकी कॉम्बैट सर्वाइबिलिटी को लेकर के लगातार सवाल उठ रहे हैं। हाउती रिबल्स ने ये क्लेम किया है कि उन्होंने जो ईरानियन एयर डिफेंस सिस्टम है उनकी सहायता से ये मल्टी मिलियन डॉलर के जो मशीन्स हैं इनको गिरा दिया है। और इसने न सिर्फ इस समय एम क्यू नाइन ऑपरेटर्स की चिंताएं बढ़ाई हैं, बल्कि भारत की भी चिंता यहाँ पर बढ़ चुकी है। हमारी अगली बड़ी अपडेट हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से आ रही है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा जो एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग है उसमें अपने काम को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए एक बड़ा फैसला किया गया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस की जो क्यू फोर रिपोर्ट है उसमें एक बड़े मूव के बारे में बताया गया है, जहां पर कहा गया है कि एयरक्राफ्ट के जो इंजन है और दूसरे क्रूशियल कंपोनेंट है इनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा बीस हज़ार टन के आइसोथर्मल प्रेस और पचास हज़ार टन के हाइड्रोलिक प्रेस की खरीद की बात की गई है। ये जो पावरफुल प्रेसेस हैं ये एच एल को इनेबल करेंगे कि वो लार्ज और जो कॉम्प्लेक्स फॉर्जिंग है इनका निर्माण कर सकते हैं, जो कि अलग-अलग एरोस्पेस कंपोनेंट्स के निर्माण में इस्तेमाल की जाती हैं। खासकर इसे जेट इंजन और एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग से जोड़कर देखा जा रहा है। तो यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इस क्षेत्र में निसंदेह एक उल्लेखनीय कार्य किया है। अगली बड़ी अपडेट पाकिस्तान से आ रही है। जैसा कि हमने पूर्व के अपडेट्स में कहा था कि चाइना इस समय पाकिस्तान को हर प्रकार से मदद करने की तैयारी कर रहा है, फिर चाहे वो टैंक्स हो, मिसाइल्स हो या फिर फाइटर जेट्स हो। और हम सबने हाल ही में देखा कि जे एफ सेवेंटीन ब्लंडर और उसके बाद जो जेट एंड फाइटर एयरक्राफ्ट है इनको सप्लाई करने के बाद अब रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि पाकिस्तानी वायुसेना की जो नज़र है चाइना के F C thirty one fighter aircraft पर टिकी है। ये चाइना का एक स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट है और रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान इनकी लोकल मैन्युफैक्चरिंग को लेकर के बातचीत कर रहा है सेनयांग एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन से, जो कि इस एयरक्राफ्ट का निर्माण करती है। रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि एफ सी थर्टी वन एक mid size twin engine fifth generation fighter aircraft है और चाइना आने वाले भविष्य में पाकिस्तान में इसकी लोकल मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर सकता है। रिपोर्ट्स में कहा यह जा रहा है कि तकरीबन दो हज़ार तीस से सत्ताईस से तीस तक ये डेवलपमेंट हमें देखने को मिल सकता है। यानी भारत के लिए चैलेंजेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान जहां शेनयांग का F C thirty one consider कर रहा है, तो तुर्की के कान प्रोजेक्ट में भी वो अपने हिस्सेदारी को क्लेम करता है। तो भारत के लिए ज़रूरी ये है कि भारत भी अपने fifth generation fighter aircraft development programme को फास्ट ट्रैक ज़रूर करे। हमारी अगली बड़ी अपडेट इंडियन एयरफोर्स को लेकर के आ रही है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस में पहले तिरासी तेजस मार्क वन ए और फिर दो हज़ार चौबीस में एडिशनल 97 जेट्स को खरीदने की बात की है। तो यहाँ पर कुछ रिपोर्ट्स ये दावा कर रही थी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के ये जो बड़े ऑर्डर्स हैं बेसिकली तेजस मार्क वन ए के, ये जो मार्क टू के ऑर्डर्स हैं इनको बेसिकली कम कर सकते हैं। तो HAL ने ये चीज़ कंफर्म कर दी है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का जो तेजस मार्क टू प्रोग्राम है ये अलग है और किसी भी प्रकार से तेजस मार्क वन ए के जो ऑर्डर्स हैं वो तेजस मार्क टू के ऑर्डर्स में स्क्रूटनी नहीं करेंगे, यानी उसमें किसी प्रकार की कमी आपको देखने को नहीं मिलेगी। जो नंबर्स संभावित थे उन्हीं नंबर्स में ये जो ऑर्डर्स हैं ये किए जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि ये अपडेट्स आपको अच्छी लग रही होंगी। अगर लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।